हेलो फ्रेज, सब्सक्राइब इस चैनल और लाइक इस वीडियो हलो बच्चो मेरा नाम है साशा मैं आज आपको बहुत ही अच्छी कहानी सुनाने वाली हूँ तो चलो शुरू करते हैं एक दिन जंगल में एक शेर और एक कुता रहते थे शेर कभी कभी कुते के साथ खेलता और दोनों दोस्त बन गए थे एक दिन शेर ने कहा हम एक दूसरे के दोस्त हैं लेकिन हम दोनों में बहुत फरक है तू तो शेर है और मैं कुता हूं कुते ने जवाब दिया हाँ हम आपस में मुक्तलिफ हैं मगर ये हमारे दोस्ती को मुतासर नहीं करता। एक दिन जंगल में एक शेर शिकार करने गया और वो फस गया। वो दरखतों की तरफ दोड़ने लगा लेकिन निकला नहीं। कुते ने देखा कि शेर परेशान हो रहा है तो वो शेर की मदद करने आया। कुते ने शेर को एक बड़ा पत्थर फैंका और उसको कहा कि इसको पकड़े और इसको खुद पर खीच कर शिकार करके जीत हासिल करें। शेर ने कुते का शुकर यादा किया और दोनों दोस्तों की दोस्ती मज़ीद मजबूत हो गई। इसके बाद से ये दोनों दोस्ट हमेशा एक साथ रहते और अपनी दोस्ती की कदर करते थे तो प्यारे बच्चों इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि दोस्ती में जिंसियत या मौशर्ती हैसियत का कोई रोल नहीं होता बलके वो सिर्फ दिल की पुकार और अच्छे कर्मों पर मुपनी होती है उमीद है मेरे दोस्तों को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर हाँ तो इसे थम्जब दे, लाइक, शेर और सब्सक्राइब, बाई